मेरठ में एआईएमआईएम के राष्ट्रीय अध्यक्ष असदुद्दीन ओवैसी ने किठौर में एक जनसभा को संबोधित करते हुए कहा कि विधानसभा चुनाव में मुसलमान सपा, बसपा, कांग्रेस की गुलामी नहीं करेगा। मुस्लिम उनकी पार्टी के बैनर तले खुद की सियासी जमीन तैयार कर वोट की ताकत से लीडरशिप तैयार करेंगे। ओवैसी ने कोरोना वैक्सीन पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के 100 करोड़ डोज के दावे को झूठा बताया। कहा, जब देश में इकतीस प्रतिशत लोगों को ही वैक्सीन की डोज लगी तो 100 करोड़ संख्या कैसे हो सकती है। ओवैसी ने कहा कि अगर मुसलमान हमेशा से सपा, बसपा और कांग्रेस को वोट देता आया है, मुस्लिमों के जो बाप दादा रहे हैं उन्होंने हमेशा इन पार्टियों को वोट दिया, लेकिन अब ऐसा नहीं होगा। अखिलेश यादव पर वार करते हुए कहा कि मुस्लिमों का वोट लेकर भी वो तीन चुनाव हार चुके हैं। अब कौन सा गणित है जिससे वो सत्ता में आएंगे? अब चुनाव आया तो जिंदगी और मौत का सवाल है कहकर वोट मांग रहे हैं। तो ओवैसी uttar pradesh की राजनीति में पहले ही कदम रख चुके हैं और एक बार फिर से जनसभाओं को संबोधित करने के लिए uttar pradesh पहुंच रहे हैं। यहां पर उन्होंने 100 करोड़ वैक्सीनेशन पर सवाल उठाए, साथ ही साथ सपा, बसपा और कांग्रेस पर भी वो बरसते हुए नजर आए। उन्होंने कहा कि मुसलमानों ने लगातार सपा, बसपा, कांग्रेस का साथ दिया, लेकिन उसके बावजूद भी मुसलमान जो है वो आगे नहीं बढ़ पाए हैं। लेकिन अब मुसलमान अपनी जो जमीन है वो खुद तैयार करेगा और आगे ये जो तमाम दल हैं, तमाम पार्टियां हैं, इनके पास कोई विकल्प नहीं बचा है। अखिलेश यादव पर वार करते हुए उन्होंने साफ तौर पर कहा कि अखिलेश यादव ने मुसलमानों का खूब वोट लिया, लेकिन इसके बावजूद भी वो हार गए हैं। अब उनके पास कोई भी विकल्प नहीं बचा है।